नमस्कार, स्वागत एवं अभिनंदन पुनः मेरे चैनल अक्षय ज्ञान पे। आज मैं आप सबके समक्ष पाठ नौ, बुनाई कला गृहशिल्प कक्षा छः की अभ्यास प्रश्नों को लेकर उपस्थित हुई हूँ। सर्वप्रथम वस्तु प्रश्न में मिलान करो है। ग्यारह व बारह नंबर की ग्यारह बारह नंबर की सिलाई पतले ऊन की बुनाई में प्रयुक्त होती है, इसका सही है। सर्दी में गर्म या ऊनी वस्त्र पहनते हैं। समय तथा धन की बचत के लिए घर पर बुनाई करने से होता है। सिलाइयाँ बुनाई के लिए आवश्यक हैं, तो हमें ये मिलान करना था। तो ग्यारह बारह नंबर की सिलाई है पतले ऊन के लिए, सर्दी में गर्म या ऊनी वस्त्र पहनते हैं। समय तथा धन की बचत घर पर बुनाई करने से होती है, यानी बिजनेस टाइप का। सिलाइयाँ क्या होती हैं, बुनाई के लिए आवश्यक होती हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। बॉर्डर बनाने के लिए ग्यारह और बारह नंबर की सिलाइयाँ प्रयुक्त होती हैं। बुनाई सदैव ढीली ऊन से डालें, बॉर्डर के फंदे सदैव दोहरी ऊन से डालें। ये आपके फ्लिप the blank थे, ढीली ग्यारह बारह नंबर की, ठीक है। निम्नलिखित कथनों में सत्य के सामने आ, सही का तथा असत्य के सामने गलत का चिन्ह लगाइए। तो गर्मी, गर्म वस्त्र गर्मी में पहने जाते हैं, गर्मी, गर्म वस्त्र गर्मी में पहने जाते हैं, गलत है क्योंकि गर्म वस्त्र सर्दी में पहने जाते हैं। बुनाई के लिए सिलाइयाँ आवश्यक है, सही है। घर पर बुनाई करने से समय का सदुपयोग, धन की बचत होती है, तो ये भी सही है। अति लघुत्तरीय प्रश्न में हम ऊनी वस्त्र क्यों पहनते हैं? तो हम ऊनी वस्त्र इसलिए पहनते हैं ठंड से बचने के लिए। तो ठंड से अपने शरीर की सुरक्षा के लिए सर्दी में हम ऊनी वस्त्र पहनते हैं। तो ऊनी वस्त्र कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम लिखिए। तो ऊनी वस्त्र दो प्रकार के होते हैं, हाथ द्वारा बना होता है, एक मशीन द्वारा। तो आप लोग जो बाहर से खरीदते हैं वो सब मशीन से बनते, घर में सिलाइयों से सब बनता है, वो हाथ द्वारा बनता है। इसके बाद है लघु उत्तरीय प्रश्न, बुनाई कला का क्या अर्थ है? कलात्मक ढंग से ऊन द्वारा फंदे बनाकर सिलाइयों को माध्यम से डिजाइनर वस्त्र तैयार करना ही बुनाई है। कलात्मक ढंग से ऊन द्वारा फंदे बनाकर सिलाइयों के माध्यम से डिजाइनर वस्त्र तैयार करना बुनाई है। स्वयं बुनाई करने के किन्हीं दो लाभों लाभों को लिखिए। अपने मनपसंद रंग और डिजाइन व वस्त्र बना सकते हैं, समय का सदुपयोग और धन कमा सकते हैं। ये बुनाई के दो लाभ हैं। ऊनी वस्त्र बुनते समय कौन-कौन सी सावधानी रखेंगे? ऊनी वस्त्रों के बुनते समय ध्यान रखने योग्य बातें हैं। हमेशा साफ हाथों से बुनाई करें। ऊन को गंदा होने से बचाने के लिए हमेशा बैग में रखें। बॉर्डर के फंदे हमेशा दोहरी ऊन से डालें। सिलाइयों को हमेशा बच्चों की पहुंच से दूर रखें क्योंकि आँख आँख में न लगा लें, अन्यथा दुर्घटना होने का डर बना रहता है। बुनाई हमेशा पर्याप्त रोशनी में ही करें, वरना आंखें कमज़ोर हो जाएंगी। कम रोशनी में बुनाई से आंखों पर जोर पड़ता है।
अब सीधा उल्टा फंदा बुनने की विधि लिखिए। सीधा फंदा बुनाते समय खाली सिलाई को दाहिने हाथ में तथा फंदों वाली सिलाई के बाएँ हाथ में पकड़ो। इसके बाद दाएँ हाथ की खाली सिलाई को बाएँ हाथ की सिलाई के फंदे में नीचे की ओर और घुमाकर उनको एक बार बढ़ाकर फंदे के अंदर से निकालें। ये गाँव में बच्चे, लड़कियाँ बहुत एक्सपर्ट होती हैं इन सब चीज़ों में, उनको बहुत आनंद आएगा इसको सुनने में। सीधा फंदा बाएँ हाथ की सिलाई में फंदे को गिरा देते हैं, सीधा फंदा बुन गया। अब उल्टा फंदा कैसे है? उल्टे फंदे में दाएँ हाथ की सिलाई के फंदे को बीच में से नीचे की ओर निकालते हुए अपनी ओर लाएँ और सिलाई की नोक पर उनको एक बार लपेटें, उसका लूप बनाते हुए उसमें बाएँ हाथ की सिलाई के फंदे में से गिराते हुए निकालेंगे और इस प्रकार फंदा बुन जाएगा। तो ये थी हमारे पाठ नौ के अभ्यास प्रश्नों की श्रृंखला। तो धन्यवाद। और इस तरह से हमारा कक्षा छः का गृहशिल्प का पूरा आ, मेरे यूट्यूब पर इसके प्रश्न उत्तर उपलब्ध हैं। सिर्फ़ पाक कला उसमें इसलिए उसको मैंने नहीं डाला क्योंकि इसमें सिर्फ़ विधि बतानी है खाने की बनाने की तो बहुत ही आसान है। वो पुस्तक में बहुत इजी वे में दिया हुआ है तो उसकी आ, मैंने नहीं बनाया। बाकी सारे पूरे ग्यारह के ग्यारह पार्ट इसमें उपलब्ध करा दिए हैं। धन्यवाद। यदि अच्छा लगता तो please subscribe and share to all groups. Thank you.